ये वही राज्य है जहां पर Congress पार्टी ने एक सीटें हासिल की और ये वही राज्य है जहां पर 27 सालों से ऐसा सूखा पड़ा कि कमल को मुरझा देने की ख्वाहिशें आप लोग अक्सर पालते हैं, लेकिन उसमें कामयाबी नहीं मिल रही है। Congress पार्टी ने अपना ऐसा हाल क्यों बना रखा है गुजरात में?
देखिए, गुजरात में बात तो सही है कि पिछले 27 साल से हम चुनाव नहीं जीत सके हैं। पिछली बार हम जीतते जीतते रह गए। कुछ कमियां थी, इंटरनल कमियां थी, कुछ हमारे जो दिल्ली से जो नियंत्रण होता था उसमें कुछ कमियां रही थी। अब उन सारी चीज़ों को हमने दुरुस्त किया है। एक अलग टाइप का कैंपेन चल रहा है। शायद बड़े नेता आपको यहाँ दिख नहीं रहे हैं, इसलिए कई लोग कहते हैं कि Congress का कैंपेन अब जिसके पिछली बार जैसे हुआ तो वैसे नहीं है। हम अलग तरीके से लड़ रहे हैं कैंपेन, पूरी पार्टी लड़ रही है, हमारे प्रत्याशी लड़ेंगे और धीरे-धीरे जैसे कुछ दो चार दिनों में दिग्गज नेता भी आएंगे। लेकिन हमने अपना घोषणा पत्र रिलीज कर दिया है, चार्जशीट रिलीज कर दिया है। जो 27 साल में और विशेषकर पिछले 5 सालों में जिस तरह की सरकार चली है, जिसके चलते नरेंद्र मोदी जी को अपनी सरकार को कई बार बदलना पड़ा, कई बार मुख्यमंत्री को बदलना पड़ा। और मैं समझता हूँ कि देश के इतिहास में पहली बार पूरा की पूरा कैबिनेट मुख्यमंत्री सहित आपने कचरे की टोकरी में डाल दिया और स्वीकार किया कि हम असफल रहे हैं। और एक तरह से जनता से वो माफ़ी थी, चाहे उन्होंने शब्दों से नहीं मांगी थी, लेकिन हमने कृत्यों से माफ़ी मांगी थी कि हमारी गलती हो गई, हमें नहीं जम रहा है यहाँ पे, हम किसी और को ट्राई करेंगे।
वो माफी मांगते हैं, जनता माफ कर देती है उनको।
अब देखिए, अब तक तो किया, लेकिन अब नहीं करेंगे, अब नहीं करेंगे।
अब नहीं करेंगे, Congress पार्टी को यहां की जनता क्यों मौका दे? आप बोल रहे हैं कि एक अलग तरह का मौन कैंपेन चल रहा है।
नहीं, मौन नहीं, नहीं, मौन नहीं, कैंपेन डोर टू डोर चल रहा है, कैंडिडेट अपनी कैंपेन कर रहे हैं।
मौन लोगों को कहां समझ में आता है?
हम मीडिया के पे काफ़ी स्ट्रांगली हम अपना प्रेजेंस है, सोशल मीडिया में प्रेजेंस है। बस हाँ, अभी जो आला नेता है वो अभी तक नहीं आए हैं, एक दो दिनों में आने की उम्मीद है और शुरू हो जाएगा। फिर जिस तरह से हम परिचित हैं में कैंपेन, हाई प्रोफाइल कैंपेन जैसे मोदी जी करते हैं, बड़ी सारी सभाएं, उस तरह का कैंपेन भी होगा, ये नहीं कि नहीं होगा।
Congress पार्टी के बड़े नेताओं को देखकर ऐसा लगता है कल गणित की परीक्षा है, लेकिन वो एक महीने बाद होने वाले हिंदी की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। <laughs> आपकी जो भारत जोड़ो यात्रा चली है वो तो चुनावी राज्य थे नहीं। आपने 2017 में कमाल का प्रदर्शन, तीन दशक में पहली बार ऐसा हुआ जब Congress पार्टी ने 77 सीटें हासिल की थी।
जी जी हाँ, लेकिन आप
लेकिन इस बार आम आदमी पार्टी ऐसा लग रहा है कि Congress का पूरा गुड़ा गणित बिगाड़ने की तैयारी में बैठी हुई है।
देखिए, आम आदमी पार्टी तो वोट काटने के लिए हर राज्य में काम कर रही है, वो bjp की बी टीम है, उसको उसकी तो हम चर्चा हम नहीं करेंगे, आप अवश्य करिए। लेकिन सवाल यह है कि भारत जोड़ो यात्रा और चुनावी राजनीति का कोई संबंध नहीं है। मैं पहले बताना चाहता हूँ, भारत जोड़ो यात्रा ये देश की एक अनोखी यात्रा है, अनोखा कार्यक्रम है, जो मैं समझता हूँ कि स्वतंत्र भारत के इतिहास में इतने बड़े पैमाने पर किसी राजनीतिक दल ने या बगैर राजनीतिक दल ने कोई ऐसी अटेम्प्ट किया होगा। और यह है एक जन आंदोलन बनाने की कोशिश हो रही है कि जिस तरह से केंद्र सरकार चल रही है, अब आठ साल से हमने देख लिया है कि हमें जनतंत्र के बचने का खतरा लग रहा है, संविधान रहेगा कि नहीं उसका, उसकी आशंका है, और हम एक तानाशाही की ओर बढ़ रहे हैं, और उससे वातावरण जो दूषित हुआ है, जो द्वेष का वातावरण बना हुआ है, वो चुनाव जीतने के लिए आप आपसी झगड़े करवा रहे हो। bjp की हिंदुत्व की जो राजनीति है उसको हम लोगों को समझाने कि नहीं, ये छोड़ के आप, आप भारत को एक होना चाहिए, भारत को जुड़ जाना चाहिए, भारत को तोड़ने की जो कोशिश हो रही है उसे हमें अलग राजनीति करनी चाहिए।
आप भारत जोड़ो कैंपेन चला रहे हैं, Congress पार्टी टूटती हुई चली जा रही है। Congress पार्टी के 20 ऐसे नेता हैं जिन्होंने Congress छोड़कर bjp ज्वाइन कर ली है और उसमें से कई 2017 में चुने गए विधायक रहे।
देखिए,
आपको अंदाजा है कि Congress पार्टी का क्या हाल हो रहा है गुजरात में?
देखिए, गुजरात की बात नहीं कर रहा हूं मैं, तो पूरी देश की बात कर रहा हूं। आपने कर्नाटक की राजनीति देखी, वहां पे Congress की जीती हुई सरकार किस तरह से तोड़ दी गई, ऑपरेशन कमला जिसको बोला जाता है, ऑपरेशन लोटस कहा जाता है, उसके बाद मध्य प्रदेश पे कैसे प्रयोग हुआ। मेरे राज्य में महाराष्ट्र में शिवसेना को तोड़ने के लिए क्या-क्या नहीं किया गया, हमने कभी नहीं देखा था। जो आजकल वहां पे बातें चलती है, आपने सुनी होगी, पचास खोखे की बात चल रही है। आप ईडी का, सीबीआई का, एनआईए का, सारी जांच एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रहे हो, पैसे का गलत इस्तेमाल कर रहे हो, आप लालच दे रहे हो लोगों को पदों के, क्या-क्या नहीं करके सरकारें तोड़ रहे हो, जो गुजरात में भी हुआ है, चुने हुए हमारे एमएलए को तोड़ा गया है। अब इस तरह की राजनीति जनता नहीं स्वीकार करेगी, हम मानते।
उद्धव ठाकरे की पार्टी शिवसेना के पैर के नीचे से जमीन खिसक जाती है, उनको रातों रात खबर नहीं होती है। मैं महाराष्ट्र पे लौटूंगी, लेकिन उसके पहले गुजरात पर ही रहते हैं। मैं एक बार फिर से आपसे जानना चाहूंगी, आखिर ऐसी क्या वजह रही 77 सीटें आप लोगों ने जीती थी और पिछली बार bjp के लिए आखिरी वक्त तक यह कहना मुश्किल हो गया था कि चुनाव हम कितने मार्जिन से जीत रहे हैं या क्या स्थिति बनी हुई है।
जीत रहे हैं।
राहुल गांधी ने लंबी चौड़ी चुनावी कैंपेन यात्रा यहां पर निकाली थी, मंदिर मंदिर भी वो गए थे और पहली बार Congress ये भी गिनाती हुई नजर आई थी कि वो जनेऊधारी ब्राह्मण है इसी गुजरात में। लेकिन इस बार राहुल गांधी पूरी तरह से नदारद रहे। जब आपके बड़े नेता नहीं आएंगे और यहां पर नरेंद्र मोदी, अमित शाह, अरविंद केजरीवाल जैसे तमाम दिग्गजों की मौजूदगी होगी तो जनता पूछेगी नहीं आप लोगों से कि गुजरात को ऐसे पराया क्यों करके रखा है।
देखिए, ये चुनाव, देखिए, ये चुनाव गुजरात की जनता लड़ेगी, ये चुनाव गुजरात की Congress पार्टी लड़ेगी, ये चुनाव गुजरात के Congress पार्टी के प्रत्याशी लड़ेंगे।
और चुनाव हम मुद्दों पे लड़ रहे हैं। देखिए, कोई बड़ी सभा होती है, नरेंद्र मोदी जी बहुत सारी भीड़ इकट्ठे करते हैं, सभा देते, लेकिन उससे गवर्नेंस पे क्या फर्क पड़ता है? अब देखिए क्या हाल है, महंगाई, बेरोजगारी, कोई जवाब नहीं दे रहा है। आप हिंदुत्व की बातें कर रहे हैं, मंदिरों की बात कर रहे हैं, आप पुतलों की बात कर रहे हैं, मूर्तियां बड़े बड़े बना रहे हैं, लेकिन जनता के जो बुनियादी सवाल है क्या उन पे कोई विचार कर रहा है? आपको खुद अपनी सरकारें बदलने पड़ रही है, तीन तीन मुख्यमंत्री बदलने पड़ रहे हैं। क्या गुजरात की जनता जनता ये नहीं चाहती कि इतने साल के बाद हमें एक अच्छा प्रशासन मिले, हमारी जनता की जो बुनियादी जो हमारी समस्या है उससे बात करो। क्या युवा त्रस्त नहीं है? क्या महंगाई से लोग त्रस्त नहीं है? आप मोरबी जैसी दुर्घटना घटती है, कोविड का हैंडलिंग है, क्या आपको बहुत गर्व है उस जिस तरह से कोविड का हैंडलिंग हुआ है? चार लाख लोग मर गए, किसी को मुआवजा नहीं मिला है। किस तरह की सरकार चल रही है? आपने जब भी कोई दुर्घटना घटती है आप एसआईटी बना देते हैं। एक भी एसआईटी की अंतिम कोई रिपोर्ट आई है? किसी को कोई सजा हुई है मोरबी के दुर्घटना में? जो असली गुनहगार है उन तक सरकार पहुंचेगी? देखिए, ये क्रोनी कैपिटलिज्म का वर्स्ट एग्जाम्पल है ये सारा।